नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज हम बनाने जा रहे हैं सेव। उसके लिए हमें चाहिए, इधर मैंने एक प्लेट लिया है, उसमें एक छन्नी रखी है और मैंने एक कप बेसन लिया है, एक कप बेसन और आधा कप हमें चावल का आटा लेना है। आप घर के कोई भी कटोरी यूज़ कर सकते हो ये मेजरमेंट के लिए। और इसको हमें छान के लेना है। ये दोनों को हमें अच्छे से छान के लेना है। वन टीस्पून हमें Ajwain लेना है। मिक्सर में इसको मैंने थोड़ा सा ग्राइंड करके लिया है। हम Ajwain लेंगे। हाफ़ टी स्पून हमें हल्दी लेनी है। उसके बाद हमें वन टेबलस्पून तेल लेना है। कच्चा तेल है ये, गरम किया हुआ नहीं है। उसके बाद हमें लेना है नमक। आपके टेस्ट के हिसाब से आप नमक ले सकते हो। अभी हमें पानी लेना है और पानी से सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए, पानी थोड़ा थोड़ा करके डालिए। एकदम हमें पतला वाला बैटर बनाना है। एकदम झटपट और टेस्टी ये सेव बनती है, एकदम मार्केट जैसे। ये देखिए, इतना पतला ही हमें मिश्रण बनाना है। ये देखिए, ये हमारा मिश्रण रेडी है। ये देखिए, एकदम पतला है, एकदम भी पानी जैसे मत बनाओ, ये मीडियम है ठीक। सेव बनाने के लिए मैंने ये वाला सांचा लिया है। इसको मैंने अंदर से ऑयल लगाया है। ये देखिए, ऑयल लगा के लिया है। और सांचे को भी हमें, इसको भी मैंने अंदर से ऑयल लगा के लिया है। अभी मैं इसमें ये आटा अंदर डाल दूँगी और बंद करूँगी। तेल गरम, अच्छे से गरम हो जाने के बाद हम इसमें जो सेव है हमारी वो डाल देंगे। सेव डालते टाइम गैस की आंच को धीमा रखिए, नहीं तो हाथ हमारा जल सकता है, तेल बहुत गर्म रहता है। और सेव डालने के बाद गैस को हम मीडियम पे रखेंगे और जब तक एक साइड नहीं कुक होता प्रॉपरली तब तक हमें पलटना नहीं है। ये देखिए, एक साइड हमारे अच्छे से पक गई है। अभी हम इसको पलट देंगे। ये देखिए, अभी दूसरी साइड को भी हम अच्छे से पकने देंगे। ये देखिए, हमारी कुरकुरी सेव बन के रेडी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो please like, share, comment and subscribe to my channel. Thank you everyone.